सच साहस सरोकार।
prime TV के खास कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मयूरी श्रीवास्तव। आज आपको हम अपने विशेष कार्यक्रम में बताएंगे कि इस बार की दीपावली किस तरह से खास रहने वाली है। साथ ही साथ जानेंगे पूजन विधि क्या है, किस तरह से पूजन करें, पूजन सामग्री क्या होगी, ये तमाम तरह की बातें हम करेंगे अपने खास कार्यक्रम में, जिसमें आज हमारे साथ पंडित रामजी मिश्र मौजूद हैं। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका प्राइम टीवी में।
आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस पंच पर्व में आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। हिरण्यवर्णाम हरिणीम स्वर्णरत्नसृजाम चंद्राम हिरण्यमयीम लक्ष्मीम जात वेदो मावह ताम आवह जात वेदो लक्ष्मी मनपगामनीम यस्याम हिरण्यम विन्देयम गामस्वम पुरखानाम। ये दीपावली का पर्व प्रतिवर्ष हमारे जीवन में, हमारे देश में बड़े ही उत्साह उल्लास के साथ मनाया जाता है। दीपावली का पर्व हर एक जातकों को, हर एक भारतवासियों को मनाना चाहिए, क्योंकि विदेश में भी कई ऐसे देश हैं जहां पर इस पर्व को बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। दीपावली में लक्ष्मी का आगमन होता है। लक्ष्मी कौन है? लक्ष्मी माँ है। और माँ का हम लोग क्या करते हैं कि धन का दुरुपयोग करते हैं, गलत चीज़ों में धन को लगाते हैं, धन से जुआ खेलते हैं या गलत चीज़ें खरीदते हैं और उनको हम क्या कहते हैं? माँ कहते हैं। लक्ष्मी जी को क्या कहते हैं? माँ कहते हैं। लेकिन उनसे हम क्या करते हैं? गलत चीज़ें करते हैं और अकूत धन, इतना धन अपने पास संग्रह कर लेते हैं, फिर उससे हम उसका दुरुपयोग करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। जब हम लक्ष्मी जी का पूजन करते हैं, लक्ष्मी का आगमन हमारे ये पर्व के रूप में उसको मनाते हैं, तो हमको धन को और लक्ष्मी लक्ष्मी जी को बहुत ही संभाल के रखना चाहिए, क्योंकि लक्ष्मी का आगमन भी सभी कुछ बना देता है और लक्ष्मी ना रहने से भी मनुष्य कंगाल हो जाता है, इस धरती पर उसका कोई अस्तित्व नहीं रहता है। इससे प्रत्येक व्यक्ति को भग ये दीपावली का पर्व बड़े ही अच्छे से उत्साह से मनाना चाहिए, क्योंकि इसमें माँ लक्ष्मी का हमारे घर में आगमन होना होता है।
पंडित जी, सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को बताएं कि इस बार की दिवाली किस तरह से खास रहने वाली है।
ऐसा संजोग इस बार पड़ रहा है कि कई वर्षों के बाद अमावस्या के दिन, दीपावली के दिन ग्रहण पड़ रहा है। तो ये इस बार दो दिन की अमावस्या हो जा रही है, जिसमें चौबीस और पच्चीस को, पच्चीस को सायंकाल ग्रहण पड़ेगा चार बजे से, और ग्रहण का जो सूतक है वो बारह घंटे पहले होता है। इसलिए दीपावली का जो पर्व है वो चौबीस को मनाया जाएगा, उसी दिन अमावस्या लग भी जाएगी, सायंकाल अमावस्या मिलेगी। तो इसलिए दीपावली का पर्व चौबीस तारीख को बड़े धूमधाम के साथ मनाया जाएगा।
पंडित जी, दिवाली वाले दिन गणेश लक्ष्मी की पूजा की जाती है, इसका क्या महत्व माना जाता है?
लक्ष्मी जी धन कारक हैं और गणेश जी भी धन कारक हैं। विघ्नेश्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगद्दिताय नागाननाय श्रुतयज्ञ विभूषिताय गौरी सुताय गणनाथ नमो नमस्ते। भगवान विघ्न हरण मंगल करण धन देने वाले श्री गणेश जी का पूजन इसलिए होता है क्योंकि बुद्धि और ज्ञान विवेक के व्यापार के कारक हैं गणेश जी। तो गणेश जी का पूजन करने से, गणेश जी का ध्यान करने से हमारे अंदर विद्या बुद्धि धन कैसे माँ लक्ष्मी जी आवें, क्योंकि प्रथम पूजन गणेश जी का ही होता है। इसीलिए माँ लक्ष्मी और गणेश जी का पहले पूजन होता है, क्योंकि गणेश जी विद्या बुद्धि की, जब हम ज्ञान होगा और विवेक होगा तभी हम धन अर्जित कर सकते हैं, कमा सकते हैं, और जब धन होगा तभी हम उसका अच्छे से सदुपयोग कर सकते हैं। क्योंकि धन होना बहुत बड़ी बात नहीं है, धन तो बहुत ऐसे धनाढ्य पड़े, लेकिन उसका सदुपयोग कर पाते हैं, उसको अच्छी जहाँ लगाना चाहिए, क्योंकि धन ही बुद्धि को भ्रष्ट कर देता है। अगर बहुत अधिक धन है और उसका सही सदुपयोग नहीं हो रहा है, वो गलत अय्यासी में गलत तरीके से कमाया हुआ है या गलत तरीके से खर्च किया, तो धन ही मनुष्य का मारक भी होता है। इससे लक्ष्मी का हर प्रकार से आगमन तो शुभ होता है, लेकिन जो उनका दुरुपयोग करते हैं उनको कहीं ना कहीं बीमारी के रूप में, समस्या के रूप में उनको उसकी क्षति भी उनको उठानी पड़ती है। इसलिए गणेश लक्ष्मी का पूजन, सबसे पहले गणेश जी का पूजन और फिर माँ लक्ष्मी जी का पूजन हर व्यक्ति को करना चाहिए, जिससे माँ लक्ष्मी जी की कृपा रहेगी तो जो भी आप इस जीवन में अपने मानव जीवन में करना चाहें, क्योंकि बिना लक्ष्मी के कुछ भी इस धरती पर नहीं।
पंडित जी, इस बार की दीपावली में पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है?
इस वर्ष दीपावली का मुहूर्त, दीपावली के कई मुहूर्त होते हैं, तो दीपावली पूजन के कई मुहूर्त होते हैं। दीपावली में प्रातः काल से ही हमको ऐसा मन में बिठा लेना चाहिए कि आज माँ लक्ष्मी, श्री गणेश जी और भगवान विष्णु, क्योंकि विष्णु जी की पत्नी है। शांताकारम भुजग शयनम पद्मनाभम सुरेशम विश्वाधारम गगन सदृशम मेघवर्णम शुभांगम लक्ष्मीकांतम कमलनयनम योग विरद्यान गम्यम वंदे विष्णुम भवभयहरणम सर्वलोकैकनाथम। भगवान विष्णु जी की अर्धांगिनी है माँ लक्ष्मी।
इसलिए प्रातः काल से ही ऐसा मन में बैठाना चाहिए कि आज हमारे घर में माँ लक्ष्मी जी का आगमन होगा और उसकी वैसी हमको तैयारी, क्योंकि एक हफ्ते पहले से ही दीपावली में सभी लोग अपने अपने घर की सफाई हर प्रकार से करने लगते, कोने कोने की, क्योंकि माँ लक्ष्मी जी का आकाश गंगा से किसी भी समय आगमन हमारे घर में हो सकता है। इससे बड़ी अच्छी व्यवस्था सभी लोग अपने अपने घरों में करते हैं। ये आज से नहीं, प्राचीन समय से होता आ रहा है और करना चाहिए। माँ लक्ष्मी जी के आगमन से पहले ही सभी घर की व्यवस्था कर लेनी चाहिए, साफ सुथरा कर लेना चाहिए कि माता जी का कहाँ पे स्थान हमको देना है, जहाँ पे अपने पूजा स्थान में एक सुंदर सी चौकी रखनी चाहिए और चौकी पर माँ गणेश जी, लक्ष्मी जी एक लाल वस्त्र बिछाएं, आसन भी उस दिन बिछाएं तो लाल बिछा लें अपने बैठने के लिए। और जो माँ लक्ष्मी गणेश जी का पूजन करें, परिवार के साथ एक पूजन होता है, लेकिन जो पूजन करें अगर व्रत रहे तो बहुत उत्तम है, तो माता जी की और अच्छी कृपा होती है। अगर व्रत रह सकें, जो बड़े बुजुर्ग हैं वो व्रत रह लें और जब तक माता जी का पूजन न करें व्रत रह लें। व्रत रहने के बाद माँ लक्ष्मी का तीन मुहूर्त हैं, एक तो दोपहर में पड़ेगा जो कुंभ लग्न में और मिथुन लग्न में, दो लग्न है, एक स्थिर लग्न और एक दुष्य भाव लग्न। चर लग्न में माँ लक्ष्मी जी का पूजन नहीं किया जाता है। स्थिर लग्न और दुष्य भाव लग्न, इन दो लग्नों में माता जी का पूजन करना शुभ माना गया है। तो तीन बजे से कुंभ लग्न लगेगी, इसके पहले मकर है जो चर लग्न है, तो चर लग्न में पूजन नहीं करना चाहिए। तो ढाई बजे से कुंभ लग्न लगेगी जो डेढ़ दो घंटे की रहती है, और कुंभ के बाद मीन आएगी जो दुष्य भाव लग्न है। तो कुंभ और मीन में माता जी का पूजन हो सकता है। इसलिए फिर रात्रि सायं बेला में होता है, साढ़े आठ बजे से साढ़े छः बजे से लेकर के साढ़े आठ बजे तक, ये वृष लग्न है। और वृष लग्न के बाद आती दुष्य भाव लग्न जो मिथुन लग्न है, वो रहती है नौ दस बजे तक। फिर उसके बाद रात्रि बेला में एक बजे से प्रारंभ होगी सिंह लग्न, जिसमें लोग सिद्धि वाले पुरुष या माँ लक्ष्मी के जो बहुत बड़े भक्त हैं, जो माँ लक्ष्मी को साक्षात बुला लेते हैं, रात्रि में दर्शन हो जाते हैं उनको, कई बार ऐसा देखा गया है। तो रात्रि में जो पूजा होती महानिशा पूजा, उसमें भी माँ लक्ष्मी जी का पूजन बहुत अच्छा फलदायी माना गया है। तो जो भक्त रात में करना चाहें वो रात्रि में भी कर सकते हैं। तो हम बताना चाहेंगे कि किस प्रकार माता जी का पूजन करना चाहिए।
अच्छी सी सुंदर चौकी बनावें, चौकी पे लाल वस्त्र अच्छे से बिछावें और एक कलश, क्योंकि बिना कलश के कोई भी पूजा शुभ नहीं मानी गई है। इसे एक सुंदर सा कलश रखें, कलश में गंगा जल डाल करके थोड़ा जल भर लें, उसमें जल में एक सुपारी, थोड़ी सी हल्दी और रोली, जो आपके पास व्यवस्था हो, पूजा की व्यवस्था थोड़ा पहले से ही अपना करके तैयारी कर लें कि हमको पूजा में जैसे गणेश जी को दुर्वा चढ़ती है, दुर्वा थोड़ी सी रख लें और मंगल कलश उस पे ऊपर पूर्ण पात्र चावल भर करके रखें, एक नारियल कलश पे रख दें, पानी वाला नारियल उस कलश पे स्थापित कर दें, उसमें कलावा बांध दें। कलश रखने के बाद उस चौकी पे ही कलश रख लें ईशान्य कोण में। पूजा का जो मुख होगा वो पूरब की दीवार पे होगा। आपका मुख जो यजमान, जो भक्त बैठेंगे पूजा करने के लिए, अगर आचार्य की उनके पास व्यवस्था नहीं है तो जो पूजा करेंगे वो पूरब की ओर मुंह करके करेंगे, पूरब की ओर मुख करेंगे और भगवान का मुख आपके तरफ हो। ऐसी दीवार पे व्यवस्था रखनी चाहिए लक्ष्मी गणेश की पूजा की। तो ईशान कोण में पूरब उत्तर कोने में कलश की स्थापना कर लें। समक्ष अपने माँ लक्ष्मी गणेश जी को बैठा लें, कपड़ा बिछा करके, आसन अच्छा सा बिछा करके, और उस कलश पे स्वास्तिक का चिन्ह बना दें। वस्त्र पे भी स्वास्तिक का चिन्ह बनावें और ओम लिख दें रोली या हल्दी से, और एक तरफ ओम, एक तरफ स्वास्तिक और एक तरफ श्री अगर लिखना चाहें तो लिख लें और उसी पर माता जी का वहीं पर स्थान दे दें। पूजन सामग्री में रोली, अक्षत, फूल, सुपारी और धूप बत्ती, दीपक होना चाहिए। दीपक दीपावली में दो रहते हैं, एक घी का दीपक रहता रहता है और एक तेल का रहता है। तेल का दीपक अपने दाहिनी तरफ रखें और घी का दीपक अपने बाईं तरफ प्रज्वलित करें, जिसमें सभी देवताओं का अपने घर में अपनी भावना से कि माँ लक्ष्मी ओम महालक्ष्मी नमः, ये भी सबसे साधारण मंत्र है। ओम महालक्ष्मी या लक्ष्मी श्री सूक्त अगर याद हो तो उसको भी आप पढ़ सकते हैं, या माँ लक्ष्मी जी का, गणेश जी के जो भी मंत्र आपको याद हो उन मंत्रों के द्वारा, या मंत्र नहीं अगर याद हैं तो भाव से, क्योंकि भाव बहुत बड़ी बात चीज़ है। भाव से आप श्रद्धा से माता जी का ऐसा ध्यान करें कि श्री गणेश जी, माँ लक्ष्मी जी हमारे घर में सदैव के लिए यहाँ पे विराजमान हो रहे हैं और ये हमारे घर में सभी का कल्याण करें, नित्य हमारे घर में धन धान्य की वृद्धि करें, नित्य हमारे व्यापार की वृद्धि करें, हमारे कार्य क्षेत्र में नित्य वृद्धि हो, ऐसी कामना के साथ। और माता जी को कमल पुष्प, देखिए जो विशेष पूजा में चीज़ें हैं, जैसे जो प्रिय हैं, जैसे आपको जो प्रिय है वो आप को मिल जाए तो बहुत अच्छा लगता है। इसी प्रकार जो लक्ष्मी जी को प्रिय है वो चीज़ें चढ़ाने से माँ लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं। तो कमल पुष्प हैं, अगर कमल पुष्प ना मिले तो कमल के बीज माता जी पे अर्पित करें। गणेश जी पे केला का फल है और तांबूल की व्यवस्था हो, अगर पान पत्ते बहुत अच्छा माना जाता है, पान सुपारी लौंग इलायची लगा करके माता जी के पास रखें। और शरीफा का फल है, अनार का फल है, ये फल माता जी को प्रिय हैं। और अगर हो सके तो वहाँ नाग का भी पूजन करने का विधान है, नाग का, कुबेर का और लेखनी का पूजन होता है, क्योंकि ये दीपावली का पर्व उस दिन जो हम कर लेते हैं, एक ऐसा संयोग बनता है जिसमें सूर्य और चंद्रमा मिलते हैं, शुक्र भी तुला राशि पे रहेंगे, तो इस प्रकार से एक ऐसा संयोग ये बन जाता है दीपावली का कि इसमें जो भी हम कर लेते हैं, माँ लक्ष्मी जी का आगमन होता है और भगवान राम जी वनवास से लौट करके आए थे, तो उसका भी विशेष महत्व है आज के दिन। जैन का भी बहुत बड़ा आज के दिन पर्व माना जाता है। तो ये सब ऐसे कुछ संजोग बने कि ये जो पर्व है, ये जो दिन है दीपावली का, ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है और सबके लिए खुशहाली का भी दिन होता है। पटाखे खुशहाली में छुटाते हैं कि भगवान का आगमन हुआ था, चौदह वर्षों के बाद भगवान यहाँ पर आए थे। और ये अच्छे से माता जी का ओम श्रीये नमः या ओम महालक्ष्मी नमः, महालक्ष्मी जी के नाम भी लोग पढ़ सकते हैं, महालक्ष्मी जी की चालीसा भी पढ़ सकते हैं। जो भी आपके यहाँ रत्न हो, द्रव्य हो, बही खाता हो, और उनका पूजन करें। आज के दिन पांच दीपक तो घी के जलावें और तेल से जितने भी दीप मालिका, क्योंकि दीपावली का मतलब होता है दीप मालिका, कई दीपक प्रज्वलित करे जाते हैं आज के दिन, जिससे तेल के दीपक कई अपने घर के बाहर रखें। आजकल जो चली है लड़ी, जो चीन से बताते आई है या जो भी है, उसका प्रयोग करना चाहिए, लेकिन दीपक अवश्य जलाना चाहिए, तेल के दीपक, घी के, क्योंकि रात्रि के समय में ऐसी मान्यता है कि आज पितृ भी दीपावली की रात्रि को हर घर पे आते हैं, सबके पितृ। तो एक पितृ का भी एक विशेष, क्योंकि अमावस्या की रात है, तो इसलिए दीपक अवश्य जलाने चाहिए। दीप मालिका एक नहीं कई, वो बहुत अच्छी भी लगती है और माँ लक्ष्मी देखती हैं कि जिनका घर अच्छा सजा है, अच्छा भाव है, उनके यहाँ उनका प्रादुर्भाव भी हो जाता है। तो इसलिए ये पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण रखता है। जितना अच्छे से आप पूजन करेंगे उतना ही लाभ आपको वर्ष भर प्राप्त होगा।
पंडित जी, इस बार की दीपावली की पूजा में कौन सी राशि के लोगों को पूजा करने में क्या क्या लाभ मिलेगा?
लगभग सभी राशियों के लिए बहुत अच्छा है। ये जो पर्व होता है इसमें सूर्य नीच राशि पे प्रवेश करते हैं। जब ज्योतिष से संबंधी हम देखेंगे कि ये दीपावली का पर्व, तो दीपावली एक अंधकार को मिटाता है, प्रकाश की तरफ हमको ले जाता है, ज्ञान की तरफ हमको ले जाता है। इस महीने में सूर्य अपनी नीच राशि पे, सूर्य किसके कारक है? आत्मबल के कारक है, नेत्र ज्योति के कारक है। और इस राशि सूर्य जब नीच राशि पे प्रवेश कर जाते हैं तो सभी के आत्मबल कमजोर पड़ने लगता है, घबराहट होती है। इन दिनों में आप देखेंगे कि लोग ऐसे कार्य जल्दबाजी में कार्य करने लगेंगे, हड़बड़ाहट में काम करेंगे, ऐसा लगेगा कि सबको बहुत जल्दी है या सभी अपने अपने में व्यस्त हो गए या सभी के उलझन शरीर में मचती है। इन दिनों में ऐसा कुछ होता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये ऐसा पर्व ही है जो सूर्य नीच राशि में अपने प्रवेश करते हैं और इसलिए भी ज्योतिष के अनुसार इसलिए दीपावली मनाते हैं, क्योंकि हम दीपक जलाते हैं तो दीपक सूर्य का कारक माना गया है, प्रतिबिंब माना गया है। तो दीपक जलाने से अंधकार मिटता है और हमको ऐसा लगता है कि देखने में अच्छा लगता है, जिससे हमारे आत्मबल मजबूत होता है। क्योंकि सबसे जीवन में आत्मबल बहुत बड़ा महत्वपूर्ण माना जाता है, घबराहट और ये दूर होता है, इससे सूर्य अच्छा होता है। और जब सूर्य बल मिलता है तो फिर ये हमारा पर्व बहुत अच्छे से निभ जाता है। क्योंकि इन राशियों इन समय में सूर्य का नीच राशि पे जाना ये बुखार है, कई समस्याओं को लेकर आना होता है। इससे जो लोग इस पर्व को अच्छे से दीपावली में दीपक जला करके और अच्छे से पूजा पाठ करते हैं, उनको पता ही नहीं चलता है कि सूर्य नीच राशि पे यह है, और वो अच्छे से भगवान की उनके ऊपर कृपा हो जाती है।
पंडित जी, दिवाली के अगले दिन सूर्य ग्रहण पड़, पड़ रहा है, इसको लेकर कुछ बताएं।
बहुत कई वर्षों बाद सूर्य ग्रहण पड़ रहा है और सूर्य ग्रहण कई राशियों के लिए तो अच्छा फल करेगा, लेकिन कई राशियों के लिए अशुभ फल भी प्रदान करता है। दीपावली के एक दिन बाद ही प्रातःकाल चार ही बजे से सूतक लग जाता है, क्योंकि सूर्य ग्रहण का जो सूतक होता है वो बारह घंटे पहले लग जाता है, चंद्र ग्रहण का सूतक नौ घंटे पहले लग जाता है। इसे सूर्य ग्रहण भी दूसरे दिन है। तो सूर्य ग्रहण जो होता है वो सभी राशियों पर प्रभाव डालता है, धरती पर बहुत बड़ा प्रभाव डालता है, जो कई लोगों के लिए तो अच्छा होता है। इसीलिए दीपावली के आसपास बहुत ही सतर्क रहना चाहिए।
बहुत अधिक जैसे पटाखे छुड़ाने से, वाहन चलाने से और कोई बड़े ऐसे कार्य न करें जो अशोभनीय हो। जैसे दीपावली के एक दिन बाद लोग जुआ खेलते हैं या दीपावली के एक दिन बाद लोग गलत कार्य करने लगते हैं, संलग्न हो जाते हैं, तो ग्रहण उनके लिए और ज़्यादा नुकसानदायक करेगा।
जी।
इसलिए जो धन आपने कमाया है, अभी आपने एक दिन पहले माँ लक्ष्मी का पूजन किया और उस धन से आप गलत कार्य अगर करेंगे दूसरे दिन, तो आपके ऊपर वो ग्रहों का और ग्रहण का प्रभाव बहुत विशेष पड़ने वाला है। इससे आप ग्रहण दूसरे दिन है, अपने परिवार के साथ रहिए और भगवान का स्मरण करिए, क्योंकि ग्रहण में सूर्य के ऊपर राहु का प्रभाव पड़ने से ग्रहण की संभावना बढ़ जाती है, जो कि आत्मबल में, घबराहट में या जो गर्भवती स्त्रियां हैं उनके लिए प्रभाव उसका पड़ता है। तो उन लोगों को बहुत सतर्क रहना चाहिए। गर्भवती स्त्रियों के लिए अपने पेट में गोबर या गेरू लगा लेना चाहिए, जिससे ग्रहण का अधिक प्रभाव उनके गर्भ पर, शिशु पर नहीं पड़ेगा, जहाँ पर गर्भवती स्त्रियां हैं। और ग्रहण का प्रभाव कुछ राशियों के लिए अच्छा होगा, लेकिन सभी राशि के लोग सतर्क रहें, क्योंकि मंगलवार को ये ग्रहण पड़ने वाला है और इस पूरे चौदह दिन के पंद्रह दिनों में कृष्ण पक्ष में दो पक्ष हैं, कृष्ण पक्ष शुक्ल पक्ष। तो इस कृष्ण पक्ष में तीन मंगलवार का पड़ना ये कोई बहुत बड़ी प्राकृतिक घटना को भी लेकर के ग्रहण आ रहा है। इससे कोई प्राकृतिक घटना घटित होने के भी संकेत मिल रहे हैं, कहीं ना कहीं भूकंप आने के या कोई ना कोई आक्रमण या बम विस्फोट या कोई बड़ी घटना इस देश में या कहीं भी घटने के बहुत संकेत मिल रहे हैं इस ग्रहण तीन दीपावली में ग्रहण वाले दिन तक। इसलिए सभी लोगों को सतर्क रहने की आवश्यकता है। कोई भी बिजली से संबंधित, आग से संबंधित और वाहन से संबंधित कोई बहुत तीव्र गति में कार्य न करें या ड्रिंक लेकर के या बहुत ऐसे कार्य अगर करेंगे तो फिर आपको सामना करना पड़ सकता है सावधानी। इसलिए सावधान रहें, सतर्क रहें और अच्छे से भगवान का स्मरण करके इस त्योहार को एंजॉय करें।
पंडित जी, गोवर्धन पूजा का क्या महत्व है और भाई दूज में पूजा करने का क्या शुभ मुहूर्त है?
गोवर्धन पूजा इस बार ग्रहण कर पड़ने के वजह से और दूसरे दिन अमावस्या होने की वजह से जो गोवर्धन पूजा है वो छब्बीस तारीख को मनाई जाएगी, छब्बीस अक्टूबर को, और ग्रहण पड़ेगा पच्चीस अक्टूबर को। तो गोवर्धन पूजा और अन्नकूट पूजा, गोवर्धन भगवान श्री कृष्ण ने जब इंद्र ने इतनी बरसात की और उन्होंने पर्वत उठा लिया, तो इससे भगवान कृष्ण का अन्नकूट का भी उस दिन भोग लगता है। भगवान को बहुत कई मंदिरों में, खाटू श्याम मंदिर और कई बड़े बड़े मंदिरों में बहुत भव्य भंडारे का आयोजन किया जाता है। ये दीपावली के पर्व के बाद ये पर्व आता है और ये उन्हीं पंच पर्वों में से एक माना जाता है। इससे गोवर्धन जी का, भगवान कृष्ण जी का पूजन उस दिन बड़े धूमधाम से किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि अपने गोबर से सभी लोग अपने अपने घर में छत के ऊपर परिवार के सदस्य बना करके उनका अच्छे से पूजन करते हैं। अन्नकूट का पूजन भोग लगता है और ये बहुत ही पूजा परिवार के लिए बहुत ही मंगलकारी मानी गई है। पूजा के उपरांत द्वितीया को भाई दूज, दीपावली के दूसरे दिन भाई दूज का पर्व पड़ता है। भाई दूज का पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऐसी मान्यता है कि यमराज अपने बहन यमुना के यहाँ हर बार आते थे, लेकिन उस बार कुछ नहीं आए, द्वितीया के दिन विलंब हुआ, तो उससे उनकी बहन थोड़ा सा नाराज हुई, जिसके कारण वो उसी दिन अपनी बहन से मिलने के लिए आए द्वितीया को ही, और उन्होंने आशीर्वाद दिया कि आज के दिन जो बहन अपने भाई को टीका लगाएगी और अपने घर में अपने हाथ का बनाया हुआ भोजन उनको कराएगी अपने भाई को, उनकी उम्र बहुत लंबी होगी, उनको यमराज भी कुछ उनका बिगाड़ नहीं सकते हैं। इसीलिए भाई दूज का त्यौहार बहुत ही महत्वपूर्ण, क्योंकि भाई बहन का प्रेम का और सौहार्द का यह दिवस होता है। इसे भाई दूज को उसी दिन को यम द्वितीया भी कहते हैं। इसे भाई दूज का त्यौहार हो, होने के बाद ये पंच पर्व समाप्त होता है और ये त्यौहार भी सभी को हमारे भारत देश में अलग अलग इस त्यौहार को अलग अलग रूप में अलग अलग नाम से मनाया जाता है।
दिवाली के अवसर पर हमारे दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे?
दिवाली के अवसर पर prime tv के माध्यम से सभी दर्शकों को कहना चाहेंगे कि बड़े ही प्रेम पूर्वक, क्योंकि ये राष्ट्रीय पर्व है और सभी छोटे से छोटे बड़े से बड़ा सभी व्यापारियों के लिए, सभी वर्गों के लिए और सभी सनातन हिंदू धर्म के लिए, सभी धर्मों के लिए ये व्रत, ये पूजन, ये दीपावली का पर्व महत्वपूर्ण है। इसको बहुत ही अच्छे से, सबसे अधिक इस पे कहना चाहेंगे कि आप सभी अपने बच्चों का विशेष ध्यान रखें इस पर्व पर। पटाखे छुड़ाने और आग से संबंधित चीज़ें होती हैं, इससे अपने परिवार में मिल करके बहुत सावधानी पूर्वक इस त्योहार को आप मनाएं, जिससे जो बुरे ग्रहों का प्रभाव आपके ऊपर ना पड़े। स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि इसी बीच में सूर्य नीच होने से स्वास्थ्य में भी उतार चढ़ाव होने की संभावना रहती है। इसे बड़े ही प्रेम पूर्वक इस पर्व को आनंद के साथ मनाइए, जिससे आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा हो और माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को हो। इसी के साथ आप सभी दर्शकों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।
धन्यवाद पंडित जी आपका। तो ये थे पंडित रामजी मिश्र, जिन्होंने तमाम जानकारियां दी। आप सभी दर्शकों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आगे फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
प्रकाश पर्व, दीपावली, गोवर्धन पूजा।